नमस्कार किसान मित्रों, तो आज हम बात करने वाले हैं मिलिया दुबिया की, जिसे भारत में मलेशिया नीम से भी जाना जाता है। अभी हम जिस खेत में खड़े हैं वो चार एकड़ का खेत है और उसमें तकरीबन 1600 मिलिया दुबिया के पेड़ लगे हुए हैं, जिनकी उम्र तीन साल है और उसकी हाइट तकरीबन 35 फीट और उसके तने का घेराव 25 इंच जितना है। मिलिया दुबिया कम समय में ज़्यादा लागत देने वाला पेड़ है। अब बात करते हैं कि इसे खेत में कितने डिस्टेंस पर लगाएँ। उसे हम खेत में 10 feet by 10 feet, 12 feet by 12 feet या फिर 12 फीट बाय 15 फीट के डिस्टेंस पे भी लगा सकते हैं। जितना आप दो पेड़ के बीच का डिस्टेंस ज़्यादा रखेंगे उतना ही आपको अच्छा ग्रोथ मिलेगा और आप बीच में दूसरी फसल भी ले सकते हैं। अब बात करते हैं उसकी देखभाल की। इस पेड़ को अन्य पेड़ की तुलना में बहुत ही कम मेहनत की ज़रूरत पड़ती है। ये इसका सबसे बड़ा एडवांटेज है। इसे समय पर पानी की बहुत ही ज़रूरत पड़ती है। अगर आप इस पेड़ को मानसून में लगाएं तो आपको इनिशियल स्टेज में बहुत ही कम पानी देना पड़ता है। इसमें कोई भी प्रकार के रोग आने के चांसेस बहुत ही कम है। इस पेड़ को कोई भी प्रकार की खाद की ज़रूरत नहीं पड़ती। अब बात करते हैं ट्रिमिंग की। इसे साल में दो या तीन बार उसकी डालियाँ काटने से उसकी हाइट ज़्यादा तेज़ी से बढ़ती है। melia dubia फल और फूल नहीं देता, बल्कि उसकी लकड़ियाँ हमें काम आती है। इसकी लकड़ियाँ का यूज़ हम दीवासली की तीली और लकड़ी की बॉक्स बनाने में करते हैं। इस पेड़ की मैक्सिमम हाइट 50 से 60 फीट तक होती है और उसके तने का घेराव 36 इंच जितना होता है। ये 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 पेड़ छः साल के बाद बेचने लायक हो जाता है। एक पेड़ में से हमें 10 से 15 घन फीट तक की लकड़ियाँ मिलती है। आ, हम बात करें तो एक पेड़ में से हम छः से सात हज़ार तक रुपये कमा सकते हैं। अगर हम अपने खेत में 10 फीट बाय 10 फीट पे पेड़ लगाएं तो हम एक एकड़ में मैक्सिमम 450 पेड़ लगा सकते हैं। और अगर हम एक पेड़ की कीमत छः हज़ार रुपये लगाए तो एक एकड़ में छः साल के बाद हम 450 पेड़ के सत्ताईस लाख रुपए कमा सकते हैं। हम जल्द ही आपके लिए दूसरा वीडियो लाने वाले हैं। अगर आपको इस क्वेश्चन के रिलेटेड कोई भी क्वेरी है तो आप कमेंट कर सकते हैं। Thank you.